नमस्कार। तो ये अपडेट आया है इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी की तरफ से और जो रिजल्ट आज आने वाला था वो अब मंडे को आएगा इकतीस तारीख को। ये छोटा सा नोटिस नोटिस आया है, लेकिन जो उससे इम्पोर्टेंट नोटिस जो परसों रात को आया था और जिससे काफ़ी हेल्प होगी जो स्टूडेंट्स होते हैं दिल्ली डोमिसाइल के। देखिए, हर स्टेट हमेशा अपनी merit list निकालता है और मैं बार बार समझाता हूँ दिल्ली वालों को एक प्रॉब्लम भी है, एक फ़ायदा भी है। हमारे दिल्ली में टोटल सात सरकारी कॉलेज हैं, जामिया हमदर्द और एम्स को छोड़ दो, ए सी एम एस को छोड़ दो, because A C M S is mostly for army kids, AIIMS Delhi तो नेशनल कॉलेज हो गया और जामिया हमदर्द डीम्ड है। उन सात में से पाँच कॉलेज की काउंसलिंग चूंकि एमसीसी कराता है पूरी, इवन स्टेट कोटा की, तो उसमें दिक्कत और फ़ायदा यह है कि बाकी जितनी स्टेट्स की स्टेट कोटा की सीट्स हैं उनकी काउंसलिंग एमसीसी के बाद चलती है, पर हमारे पाँच कॉलेज की सीट हमें जो रिजल्ट है वो एक तरह से ऑल इंडिया कोटा के साथ साथ पता चल जाता है। दिक्कत यह है जो उससे नीचे वाले बच्चे होते हैं जो आईपी यूनिवर्सिटी के आते हैं, और हमें हमेशा दो साल पहले तक पता नहीं चलता था कि अगर आपका ऑल इंडिया कोटा में नंबर नहीं आया, एमसीसी काउंसलिंग में नंबर नहीं आया, तो हमारे में कितना गैप है कि जो आईपी के बाकी दो कॉलेज हैं अंबेडकर और एनडीएमसी, जिनकी काउंसलिंग आईपी यूनिवर्सिटी कराती है, इसमें हमें सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी, राइट। क्योंकि हम सभी जानते हैं, देखिए हिंदुस्तान में MBBS अगर आपने दिल्ली से कर ली तो आपकी पीजी कंफर्म है, क्योंकि दिल्ली एकमात्र स्टेट ऐसा है जिसमें कि पीजी की सीटें यूजी से ज़्यादा हैं और यहाँ पर यूनिवर्सिटी कोटा लगता है। That means जो डीयू के तीन कॉलेज हैं MBBS के, उनके बच्चों को रिजर्वेशन मिलती है डीयू की पीजी में, और आईपी यूनिवर्सिटी में चार कॉलेज हैं उनको रिजर्वेशन मिलती है आईपी की पीजी में। और दिल्ली में इतनी पीजी की सीटें हैं कि जिसने भी दिल्ली से यूजी कर लिया उसकी पीजी की सीट कंफर्म होती है, चाहे एनेस्थीसिया ही मिलेगी बट कंफर्म होती है। 2021 में एमसीसी ने हमारे लिए अच्छा काम किया था और हमको एक दिल्ली की स्टेट merit list निकाली थी जो अभी तक इस साल नहीं निकाली है। हम लोग वेट कर रहे थे, तो बच्चों की व्यथा को सुनते हुए 2021 में एमसीसी ने उन सब बच्चों की अलग से लिस्ट निकाली थी जिन्होंने दिल्ली की तरफ से अप्लाई किया था, पर इस बार ये लिस्ट आईपी ने निकाल दी है। जी हाँ, होम पेज पे जाएंगे, आपको ये बटन देखिए, MBBS tentative list of applicants. इस लिस्ट से आपको पूरी बच्चा मिल जाएगा, एक एक बच्चा जिसने दिल्ली की तरफ से आईपी में अप्लाई किया है। That means IP में देखिए वही अप्लाई कर रहा है ना जो जिसको दिल्ली कोटा लगता है, कैटेगरी वाइज कैटेगरी भी है। अब अगर आप इस लिस्ट को देखें, एमसीसी की अलॉटमेंट वन लिस्ट को देखें, तो वो बच्चे जो दिल्ली की फिलहाल जिन्हें कोटा नहीं मिला है, यूसीएमएस, वर्धमान महावीर, अटल बिहारी, और यहाँ पर उनका नाम होगा ही। आप देख सकते हैं कि आपके और उन, उसके बच्चे के बीच में कितना गैप है और आपको अंबेडकर और एनडीएमसी राउंड टू में मिलने का कितना चांस है। देखिए, प्रॉब्लम इंडिया में क्या है, दिल्ली में क्या है, जितने भी ये दिल्ली के बच्चे होंगे, ये सब बच्चों ने फिलहाल ये जो 101 ऑल इंडिया रैंक है, जतिन ढींगरा या सॉरी सौमान्यु ढींगरा बच्चा या शिवांग त्रिवेदी, इन सबको ऑलरेडी मिल चुका है एडमिशन शानदार कॉलेजेस में, मौलाना आज़ाद में, यूसीएमएस में, वर्धमान महावीर में। बट सभी ने आईपी का फॉर्म भरा होता है और सभी ने हज़ार रुपए दे के काउंसलिंग करेंगे। सो आईपी यूनिवर्सिटी के राउंड वन में खासकर जो अनरिजर्व कैटेगरी होती है, वो सारे बच्चे वो होंगे जिनको ऑलरेडी यूसीएमएस मौलाना आज़ाद मिल चुका है। तो अब बाकी बच्चे क्या करें जो उनसे जरा पीछे हैं, और वही मैं समझा रहा हूँ। अब आईपी का राउंड टू कब होगा? एमसीसी राउंड टू खत्म होने के बाद। एमसीसी राउंड टू का मतलब आपकी all India quota round two खत्म हो गया, आपका दिल्ली कोटा खत्म हो गया। जो हम मैं बात करूँ दिल्ली के बच्चों के लिए जो आईपी में जिनका कोटा लगता है, तो बच्चे बेचारे हमेशा कंफ्यूज ये रहते हैं ना कि सर अब मेरे को आईपी में राउंड वन में नहीं मिलेगा, जो अभी रिजल्ट आएगा इकतीस को, जो वैसे आज आना था बट तीन दिन के लिए पोस्टपोन किया गया है, बट कोई बात नहीं, आपके पास ऑल इंडिया कोटा का समय है। तो सबसे बड़ा इशू क्या होता है कि सर मेरे को फिलहाल मेरे नंबर 660 है, मेरे ऑल इंडिया रैंक 4000 है। 4000 देखिए, अगर आपके ऑल इंडिया रैंक 4000 या 5000 भी है तो फिलहाल आपको राउंड वन में ना वहाँ एडमिशन मिला ना यहाँ एडमिशन मिला आईपी में, लेकिन आपको राउंड टू में मिल सकता है आईपी में। तो क्या मैं राउंड टू आईपी की वेट करूँ? खासकर जो इस साल नया रूल आ गया कि अगर आपने ऑल इंडिया कोटा में राउंड टू में सीट लेके रिपोर्ट कर दिया तो फिर आप बाहर हो गए काउंसलिंग के। तो ऐसे बच्चे क्या करें? तो ऐसे बच्चों के लिए हमारे पास एक बहुत अच्छी strategy होती है जो हम अपने क्लाइंट्स को बताते ही हैं। फिलहाल इन दोनों एक्सेल शीट को देख के भी आप कंफर्म निकाल सकते हो कि आपकी सीट मिलने के कितने चांसेस हैं राउंड टू में। हंड्रेड परसेंट चांसेस हैं कि एटी परसेंट हैं या एक सौ दस परसेंट है, वो अब कोई भी समझदार बच्चा मेहनत करके निकाल सकता है। डेफिनेटली देखिए जी, हम निकालते हैं, मैं बार बार कहता हूँ हमारा प्रोफेशन ही ये है, हम निकाल के देते हैं उन स्टूडेंट्स को जो हमारे क्लाइंट होते हैं या जो अब हमारे क्लाइंट बनेंगे, उनके लिए हम ये एनालिसिस करेंगे। एनालिसिस कैसे करना है मैंने आप सबको बता दिया, आप खुद कर लीजिए। हमसे करवाना चाहते हैं तो आपको हमारी फ़ी पे करनी पड़ेगी। अगर आपका 90 परसेंट भी फिलहाल चांस आ रहा है तो कैसे आप अपनी आगे की strategy को करें वो भी हम आपको गाइड कर सकते हैं। इन सब के लिए आपको हमारा पेड काउंसलिंग पैकेज लेना पड़ता है। कॉल करके nine six four three three six two three two zero पे, then you can talk to me by paying a nominal amount and then we can take it forward. लेकिन ये बहुत अच्छी शीट शीट आ गई है दिल्ली के बच्चों के लिए जो हमेशा कंफ्यूज रहते थे कि हम आईपी राउंड टू के दो कॉलेजों के लिए वेट करें या ना करें। ओके, और साथ में जैसा मैंने कहा अभी अभी आ गया है कि हमको अब रिजल्ट जो हमारा वो तीन दिन बाद आएगा। Okay, so best wishes, best of luck MBBS 2022 admissions के लिए। धन्यवाद।